शार्ट आंशर फूट प्रिंट्स बिदावट फीट तो इस पार्ट के यहां पर स्लेक्टड कुश्चन दिये गया हैं बोड़ परिच्चा के आधार पर आएए देखते हैं पहला प्रश्ण भाई बर दा टूब वाईज इन लंदन सर्प्राइजड एंड फैसिनेटड लंदन में दो लड़के क्यों वो चम्बित और आकर्स चरिय चकित हुए यानि आकर्सित हुए तो आंसर है दा टूब वाईज इन लंदन बर सर्प्राइजड एंड फैसिनेटड बाई दा फ्रेस मडी फूट प्रिंट्स इसके बाद में दूसरा प्रशन है भाई डिड ग्रिफिन डिशाइड टू स्लिप इन्टू ए बिग लंदन स्टोर ग्रिफिन ने लंदन के बड़े स्टोर में गोशने का निश्य क्यों किया ग्रिफिन डिशाइड टू स्लिप इन्टू ए बिग लंदन स्टोर टू गेट बार्म इट वाज मिड बिंटर सीजन एंड दा बेदर वाज चिल्ली Hence, it became difficult for him to wander around without class in London इसके बाद में तीसरा साथ कुश्चन What did ग्रिफिन डू इन्दा सौब आप थ्रेटिकल कम्पनी आटक कम्पनी की दुकान में ग्रिफिन ने क्या किया आंसर है In the shop of थ्रेटिकल कम्पनी The invisible Griffin dressed in himself to become visible He bore bandages, sunglasses, biscuits and a fake nose Also, to avoid being seen, he attacked the shopkeeper and robbed all the money that he could find तो आज में चौथा प्रसंदिया है Why did Griffin go to Iping Village? Why all the tongue started bagging? Griffin Iping Village क्यों गया? और सभी लोग तरह तरह की बातें क्यों करने लगे? तो आंसर है Griffin wanted to get away from the crowded random So he took a train to the village of Iping where he booked two rooms The arrival of a stranger at in the winter was an unusual event for the villagers and his appearance was also uncommon तो ये इस पार्ट के food prints without feet नामक जुलेसने उसके शार्ट आंसर थे वो भी चुनिंदा थे लिक्मपर पार्ट है झाल के बाह Bij incentives